नमस्कार, साप्ताहिक राशिफल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। आइए जानते हैं आपका आने वाला सप्ताह कैसा बीतेगा। ये साप्ताहिक राशिफल रविवार से शनिवार तक का है, यानी 25 अगस्त से 31 अगस्त तक का है। सबसे पहले ग्रहों की स्थिति आपको बताते हैं। मेष राशि में चंद्रमा बैठे हैं, वृष राशि में मंगल और बृहस्पति विराजमान हैं, कर्क राशि में बुध बैठे हैं, सिंह राशि में सूर्यदेव हैं, कन्या राशि में शुक्र और केतु हैं, कुंभ राशि में शनिदेव विराजमान हैं और मीन राशि में राहु बैठे हुए हैं। ये तो सप्ताह के शुरुआत में ग्रहों की स्थिति हो गई। अब आइए जानते हैं आपका आने वाला सप्ताह कैसा बीतेगा। देखिए, ये सप्ताह बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस सप्ताह में सोमवार के दिन जन्माष्टमी का पावन पर्व पड़ रहा है। भगवान कृष्ण का जन्मोत्सव मनाने का सौभाग्य हम सबको प्राप्त हो रहा है। तो भगवान कृष्ण का जन्मोत्सव अवश्य हम सबको मनाना चाहिए। भगवान कृष्ण का जन्मोत्सव 26 अगस्त को रात्रि, मध्य रात्रि के समय पूरे देश में मनाया जाएगा। मंदिर सजने लगे हैं, तैयारियां पूरी हो रही हैं और बाल गोपाल को रिझाने के लिए, मनाने के लिए भक्त पंडित सभी तरह तरह से यत्न कर रहे हैं। तो बहुत अच्छा मौका है जन्माष्टमी के दिन भगवान कृष्ण की कृपा प्राप्त करने का। भगवान कृष्ण को योगेश्वर कृष्ण भी कहा जाता है। भगवान कृष्ण सोलह कलाओं से परिपूर्ण थे। भगवान कृष्ण का पूजन करने से, भगवान कृष्ण का आशीर्वाद प्राप्त करने से जीवन की हर तरह की परेशानियों को दूर किया जा सकता है। जिन लोगों को संतान संबंधी परेशानी हो, जिनके संतान ना हो, वो लोग अवश्य जो है भगवान कृष्ण के बाल स्वरूप का पूजन जन्माष्टमी के पावन पर्व पर करें। इसके अलावा सभी लोग जिनकी जो भी मनोकामनाएं हैं, उन मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए भगवान कृष्ण का पूजन करके प्रार्थना करें। भगवान कृष्ण की कृपा से आपकी इच्छा अवश्य पूर्ण होगी। तो आप सबको जन्माष्टमी के पावन पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं। चलिए सीधे राशिफल की बात करते हैं। मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए ये सप्ताह कार्यों में तेजी लाने वाला होगा। आपकी धन की स्थिति यानी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। मेष राशि वाले ध्यान रखें कि अपने कार्य को पूरे फोकस से करें, पूरे मन से करें, मन को विचलित ना होने दें। मेष राशि वालों के लिए इस सप्ताह सप्ताह के पहले तीन दिन बहुत अच्छे होंगे, लाभ कराने वाले होंगे। इन तीन दिनों में आप महत्वपूर्ण डिसीजन ले सकते हैं। मेष राशि वालों के लिए सलाह यह है कि एग्रेशन से बचें, किसी के ऊपर अपना गुस्सा निकालना, क्रोध दिखाना उचित नहीं होगा। यदि आप लंबी दूरी की यात्रा इस सप्ताह करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, उससे भी आपको फायदा होगा। स्वास्थ्य आपका ठीक रहेगा और रुके हुए काम अगर इस सप्ताह आप कोशिश करेंगे तो पूरे होंगे। पूरा सप्ताह आपका बहुत अच्छा बीते, इसके लिए क्या उपाय करें? इसके लिए मेष राशि वाले इस सप्ताह प्रतिदिन भगवान कृष्ण की आरती करें। भगवान कृष्ण की कृपा से आपके सारे कार्य समय पर पूरे होंगे। शुभ रंग रहेगा आपके लिए इस सप्ताह केसरिया और उपाय हमने आपको पहले ही बता दिया, भगवान कृष्ण की पूजा आरती करिए इस सप्ताह, उनकी कृपा से सब काम सफल होंगे। बारी आ गई अब वृष राशि की। वृष राशि वालों के लिए ये सप्ताह भाग्य का सपोर्ट दिलाने वाला होगा। आप अपनी मेहनत को और बढ़ा दीजिए। घर में जो महिलाएँ हैं उनका विशेष रूप से सम्मान करें। इस सप्ताह उन्हें कोई गिफ्ट ला करके दें तो आप देखेंगे कि लक्ष्मी जी की विशेष कृपा आप पर होगी और धन मिलेगा। असल में हम जैसा कर्म करते हैं वैसा ही फल हमें प्राप्त होता है। तो इसलिए अगर आप अपने घर में लक्ष्मी का सम्मान करेंगे, आपके घर में जो महिलाएँ हैं उनका सम्मान करेंगे, तो लक्ष्मी जी की विशेष कृपा अवश्य आपको मिलेगी। तो वृष राशि वाले इसका बहुत ध्यान रखें। और जो लोग छात्र हैं वृष राशि वाले, अपनी पढ़ाई में मेहनत बढ़ा दें, अनुकूल है। ये सप्ताह आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, दिलाने वाला है। अगर आपका कोई एग्ज़ाम होने वाला, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम जो लोग दे रहे हैं उनका एग्ज़ाम है, या किसी भी तरह की आपकी परीक्षा है तो उसमें सफलता मिलेगी। कोई महत्वपूर्ण फैसला वृष राशि वाले को करना है तो आप सोमवार के दिन इस सप्ताह महत्वपूर्ण डिसीजन लेंगे तो उसमें अवश्य आपको सफलता मिलेगी। वृष राशि वाले अपने स्वास्थ्य को लेकर के बिल्कुल परेशान ना हो। समय पर अगर कोई दवाई ले रहे हैं तो लेते रहिए, स्वास्थ्य को लेकर के कोई दिक्कत इस सप्ताह नहीं होने वाली है। वृष राशि वाले अगर कोई लोन लेने का मन बना रहे हैं तो इस सप्ताह लोन लेने से बचें। विशेष सलाह आपके लिए यह है कि इस सप्ताह लंबी दूरी की यात्रा ना करें। शुभ रंग रहेगा आपके लिए गुलाबी और उपाय भगवान कृष्ण को पूरे सप्ताह माखन, मिश्री और तुलसी दल अर्पित करिए, बहुत फायदा होगा। बारी आ गई अब मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों को इस सप्ताह अपने काम खुद करना है, दूसरों के भरोसे नहीं छोड़ना है। या जो काम आप नहीं कर सकते तो अपनी निगरानी में दूसरों से करवाएं। दूसरों के भरोसे काम छोड़ेंगे तो हानि हो सकती है। मिथुन राशि वाले जो लोग जॉब करते हैं, करियर के क्षेत्र में बहुत सावधानी से काम करना है, जल्दी से जॉब बदलने का मन नहीं बनाना है और अपनी वाणी भाषा अच्छी रखनी है। एक्टिव होकर के, बहुत अलर्ट होकर के काम करने की ज़रूरत है मिथुन राशि वालों को। जो लोग मिथुन राशि वाले व्यापार कर रहे हैं, व्यापार के क्षेत्र में अपने नफ़ा नुकसान का पूरा कैलकुलेशन करके चलिएगा तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। मिथुन राशि वाले एक बात का विशेष ख्याल रखें कि पैसा किसी को उधार ना दें, इस सप्ताह आपका पैसा फंस सकता है। स्वास्थ्य के मामले में खास करके पेट संबंधी परेशानी ना बढ़े, इसलिए अपना खान पान ठीक रखिएगा। शुभ रंग रहेगा इस सप्ताह आपके लिए गुलाबी और उपाय प्रतिदिन आप भगवान कृष्ण के मधुराष्टक का आप पाठ करें, या पाठ नहीं कर पाते किसी वजह से तो मधुराष्टक सुन लें तो भगवान कृष्ण की विशेष कृपा मिलेगी और जो कष्ट हैं, परेशानियां हैं, वो सब दूर होंगी। बारी आ गई अब कर्क राशि की। कर्क राशि वालों को इस सप्ताह करियर के क्षेत्र में नए अवसर मिलेंगे। उन अवसरों को आप अच्छे तरीके से संभाल करके आप उनका लाभ उठाइए तो आपको बहुत फायदा भी होगा। कर्क राशि वाले जो लोग जॉब करते हैं, अपने कार्य क्षेत्र में सही डिसीजन लेंगे तो आपका सम्मान भी बढ़ेगा, लाभ भी होगा और कार्यों में मन भी लगेगा। जो लोग बिजनेस करते हैं कर्क राशि वाले, व्यापार के लिहाज से अनुकूल समय है, लाभ की स्थितियां आपके लिए इस सप्ताह बनेंगी। कर्क राशि वाले अपने घर परिवार को थोड़ा और समय दें, उनके इमोशंस का, उनके भावनाओं का ख्याल रखें। अगर आपने कोई वादा किया है कुछ खरीदने का, कुछ किसी काम का घर वालों से, तो उस वादे को अवश्य निभाएं। विशेष सलाह आपके लिए ये है कि अगर कोई महत्वपूर्ण डिसीजन लेना चाहते हैं तो आप सोमवार के दिन इस सप्ताह ले सकते हैं। शुभ रंग रहेगा सफेद और उपाय प्रतिदिन भगवान कृष्ण की आरती करें। सिंह राशि। सिंह राशि वालों को इस सप्ताह कार्य क्षेत्र में सफलता मिलेगी, धन की स्थिति में सुधार होगा, पूरी मेहनत से अपना काम करिए, आपको लाभ भी होगा, सम्मान भी मिलेगा। कोई महत्वपूर्ण डिसीजन लेना चाहते हैं तो आप सोमवार के दिन और बृहस्पतिवार के दिन ले सकते हैं। सिंह राशि वाले इस सप्ताह जो काम आपके अधूरे पड़े थे उनको पूरा करें, जो काम आपने मन में सोचा था नहीं कर पा रहे थे उनको करने की कोशिश करें तो उन कार्यों में भी आपको सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य आपका ठीक रहेगा।
सिंह राशि वाले जो मन में आपके विचार है उस विचार को कार्य में परिणित करिए, ऐसा समय है इस सप्ताह। तो इस सप्ताह का अच्छे से लाभ सिंह राशि वालों को उठाना चाहिए। शुभ रंग रहेगा आपके लिए मरून और उपाय, प्रतिदिन आप भगवान कृष्ण का पूजन करें, भगवान कृष्ण की आरती करें और भगवान कृष्ण के किसी भी एक मंत्र का जाप करें। नहीं कोई मंत्र आता तो हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, इस मंत्र का भी आप जाप कर सकते हैं। ये महामंत्र है, इस मंत्र के जाप से भी आपको लाभ होगा। या आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। तो जो आपको सरल लगे, जो अच्छा लगे, उस मंत्र का जाप करिए। सीधी सी बात है, भगवान कृष्ण के चरणों में अपना ध्यान सिंह राशि वाले लगाएं तो आपका पूरा सप्ताह बहुत अच्छा बीतेगा। बारी आ गई अब कन्या राशि की। कन्या राशि वालों की धन की स्थिति में सुधार होगा, धन लाभ के योग इस सप्ताह बन रहे हैं। जिन लोगों के पास जॉब नहीं है उन्हें नौकरी मिल जाएगी। जो लोग जॉब कर रहे हैं आपकी नौकरी में स्थिरता बढ़ेगी, स्थिति और मजबूत होगी। जो लोग व्यापार करते हैं कन्या राशि वाले, व्यापार में लाभ के योग इस सप्ताह बन रहे हैं। अगर आप कोई इन्वेस्टमेंट का मन बना रहे हैं तो उसका भी डिसीजन ले सकते हैं। यात्रा से आपको फायदा होगा, अगर टूर पर जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं। संतान को लेकर के जो चिंता बहुत दिनों से चली आ रही थी, जिनके बच्चे हैं कन्या राशि वालों के, तो वो टेंशन भी आपकी दूर होगी। पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में संतान को सफलता प्राप्त होगी। शुभ रंग रहेगा आपके लिए हल्का पीला और उपाय, प्रतिदिन भगवान कृष्ण को मिश्री और तुलसी दल का भोग लगाएं। बारी आ गई अब तुला राशि की। तुला राशि वालों के लिए ये सप्ताह आप अपनी भावनाओं को विशेष रूप से कंट्रोल में रखें। इस सप्ताह भावनाओं में बह करके डिसीजन ना लें। तुला राशि वाले अगर कोई महत्वपूर्ण फैसला करना चाहते हैं तो सोमवार और शुक्रवार के दिन कर सकते हैं। जो लोग जॉब करते हैं तुला राशि वाले, उनके लिए इस सप्ताह अपने करियर के क्षेत्र में संभल कर चलने की सलाह है। जो बिजनेस करते हैं, व्यापार में अपने खर्चों को कंट्रोल में रखिए। इस सप्ताह बढ़ेंगे तो अपने एक्सपेंसेस को कंट्रोल में रखिएगा। बिना सोचे समझे कहीं पैसा लगाने से बचने की सलाह है। स्वास्थ्य को लेकर के किसी भी तरह की लापरवाही तुला राशि वाले इस सप्ताह ना करें। और हाँ, अपने मन में नेगेटिव विचारों को जगह देंगे तो उससे हेल्थ पर भी असर पड़ेगा और काम पर भी असर पड़ेगा, तो इसलिए नेगेटिव विचारों से बचने की सलाह है।
सबसे अच्छी बात जो आपको इस सप्ताह करनी है, अपने घर परिवार वालों को समय दीजिए, उनसे सलाह लेके फैसले करिए तो आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए क्रीम कलर और उपाय, प्रतिदिन भगवान कृष्ण का पूजन करें और भगवान कृष्ण को माखन और मिश्री का भोग लगाएं तो आपके लिए बहुत शुभ होगा। बारी आ गई अब वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वालों को इस सप्ताह जो लोग जॉब करते हैं उनको अपने करियर के क्षेत्र में अच्छी सफलता मिलेगी, आपकी नेतृत्व क्षमता और बढ़ेगी, आपके काम की सराहना होगी। जो लोग बिजनेस करते हैं वृश्चिक राशि वाले, व्यापार के क्षेत्र में यदि इन्वेस्टमेंट बढ़ाना चाहते हैं तो इस सप्ताह आप डिसीजन ले सकते हैं। बस ध्यान ये रखना है कि उधार पैसा लेकर अपने बिजनेस में लगाने से बचने की सलाह है। कोई महत्वपूर्ण डिसीजन अगर आपको लेना है तो सोमवार और मंगलवार के दिन ले सकते हैं। वृश्चिक राशि वालों के लिए विशेष सलाह है कि यदि आप विदेश से संबंधित कोई काम कर रहे हैं तो उससे संबंधित डिसीजन इस सप्ताह ना लें तो अच्छा रहेगा। इस सप्ताह आपके लिए शुभ रंग रहेगा लाल और उपाय प्रतिदिन भगवान कृष्ण की आरती करें। बारी आ गई अब धनु राशि की। धनु राशि वालों के लिए ये सप्ताह शुभ सूचना लेकर आएगा, कहीं ना कहीं से अच्छी खबर आपको दिलाएगा। तो जो खबर मिलेगी वो खबर आपके लिए अच्छी होगी और इस सप्ताह आप अपने समय का बहुत अच्छे तरीके से उपयोग करें, अपने समय का दुरुपयोग ना करें। जो भी काम करना है टाइम पर करें, किसी भी काम को टाले नहीं। सप्ताह महत्वपूर्ण है, धन लाभ के अवसर आपको इस सप्ताह मिलेंगे। तो यदि आप समय का अच्छे से यूटिलाइजेशन नहीं करेंगे तो उतना लाभ प्राप्त नहीं कर पाएंगे जितना लाभ इस सप्ताह आपको मिल सकता है। तो बहुत एक्टिव होकर के अपने टाइम का अच्छे तरीके से मैनेजमेंट करके आपको काम करने की सलाह है। कोई महत्वपूर्ण डिसीजन लेना है तो आप सोमवार के दिन और बृहस्पतिवार के दिन ले सकते हैं। धनु राशि वाले ध्यान रखें कि लंबी दूरी की यात्रा से इस सप्ताह बचें। अपने घर परिवार वालों से किसी भी बात को लेकर उलझे नहीं, उनकी बात सुन लीजिए, थोड़ा सा फ्लेक्सिबल स्वभाव रखेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पीला और उपाय प्रतिदिन भगवान कृष्ण को मिश्री का भोग लगाएं। बारी आ गई अब मकर राशि की।
मकर राशि वालों की कार्य क्षमता और बढ़ेगी। करियर के क्षेत्र में स्थिति इस सप्ताह और बेहतर होगी, खास करके जो लोग जॉब करते हैं। आपके जो अधूरे पड़े काम थे वो भी पूरे होंगे। जो लोग बिजनेस करते हैं मकर राशि वाले, निवेश ना करें इस सप्ताह अपने बिजनेस में और पैसा ना लगाएं। जो पैसा आपने लगा रखा है, जो काम आप कर रहे हैं, उसी को अच्छे तरीके से करने की कोशिश करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। मकर राशि वाले जो छात्र किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वो इस सप्ताह अच्छी सफलता प्राप्त करेंगे। बस पूरी मेहनत से आप पढ़ाई करते रहिएगा। पढ़ाई के मामले में किसी भी तरह की लापरवाही से बचने की सलाह है। इस सप्ताह शुभ रंग रहेगा आपके लिए आसमानी और उपाय, प्रतिदिन भगवान कृष्ण का पूजन करें। भगवान कृष्ण को तुलसी दल और किसी फल का भोग लगाएं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। जो भी ऋतुफल मिलता है आपको, सेब, केला, उसका भोग आप लगा सकते हैं। बारी आ गई अब कुंभ राशि की। कुंभ राशि वालों को इस सप्ताह भाग्य का सपोर्ट मिलेगा। घर परिवार वालों के लिए आप जो काम करना चाहते थे, नहीं कर पा रहे थे, वो इस सप्ताह करने में आप सफल होंगे। स्वास्थ्य के लिहाज से यह सप्ताह अच्छा है। आपका स्वास्थ्य ठीक होगा, स्वास्थ्य में सुधार होगा। जिन लोगों का स्वास्थ्य अच्छा नहीं था, तबीयत को लेकर के परेशानी थी। कुंभ राशि वाले अगर कोई महत्वपूर्ण डिसीजन लेना चाहते हैं तो इस सप्ताह सोमवार के दिन और बृहस्पतिवार के दिन ले सकते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, जॉब में स्थिति आपके लिए अनुकूल रहेगी। जो लोग व्यापार करते हैं कुंभ राशि वाले, व्यापार में लाभ के अवसर इस सप्ताह आपको प्राप्त होंगे। विशेष सलाह, उधार लेन देन से बचें। ना तो किसी को उधार में पैसा दें, ना किसी से पैसा उधार लेकर काम करें। शुभ रंग रहेगा आपके लिए सफ़ेद और उपाय, प्रतिदिन भगवान कृष्ण का पूजन करें और भगवान कृष्ण को तुलसी दल अवश्य अर्पित करें। बारी आ गई अब मीन राशि की। मीन राशि वालों को भाग्य का सपोर्ट मिलेगा। आपका मान सम्मान और बढ़ेगा। धन की स्थिति अनुकूल रहेगी। खासकर जो लोग जॉब करते हैं तो आपके लिए प्रमोशन का योग बन रहा है। करियर के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। जो लोग व्यापार करते हैं, अगर आपका पैसा कहीं रुका हुआ था, आप बिजनेस कर रहे हैं, तो वो रुका हुआ पैसा भी प्राप्त होगा। कोई महत्वपूर्ण डिसीजन लेना है तो आप सोमवार और बृहस्पतिवार के दिन ले सकते हैं। लंबी दूरी की यात्रा से बचने की आपके लिए सलाह है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पीला और उपाय, प्रतिदिन भगवान कृष्ण का पूजन करें, आरती करें, माखन और मिश्री का भोग लगाएं।
तो साप्ताहिक राशिफल में आज बस इतना ही। अगले सप्ताह फिर आपसे मुलाकात होगी। बोलिए जय श्री कृष्ण।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।